और RIMS में कोरोना काल में आपदा के नाम पर जमकर खरीदारी की गई, लेकिन आज इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। RIMS में कैसे करोड़ों रुपए बर्बाद हुए, जानकारी दे रहे हैं संवाददाता सत्यव्रत किरण।
नरेंद्र मोदी ने कहा था कि आपदा को अवसर में बदलिए। कैसे इस आपदा को अवसर में बदला गया, उसकी एक तस्वीर मैं आपको RIMS की दिखाता हूं कि आप देखिए मेरे पीछे यह RIMS का मल्टी स्टोरेज पार्किंग है। करीब आठ करोड़ रुपए के लागत से RIMS प्रबंधन ने मल्टी स्टोरेज पार्किंग बनाया था ताकि जो वाहन RIMS परिसर में खड़े होते हैं बेतरकीब तरीके से उन वाहनों को इस मल्टी स्टोरेज चार तल्ले के इस मल्टी स्टोरेज पार्किंग में रखा जा सके। लेकिन कई साल तक यह मल्टी स्टोरेज पार्किंग जो है वो वीरान पड़ा रहा। जैसे ही कोरोना की दूसरी लहर आई और लगातार अस्पतालों में बेड की कमी हो रही थी, वैसे में जिला प्रशासन और RIMS प्रबंधन ने खाली पड़े करोड़ों रुपए के लागत से बने इस मल्टी स्टोरेज पार्किंग को अस्थायी कोविड वार्ड के रूप में डेवलप कर दिया। वो भी तब जब कोरोना का दूसरे लहर अपने पीक से उतर चुका था, यानी कि कुछ ही मरीज जो है वो इस मल्टी स्टोरेज पार्किंग में भर्ती हो सके। ज़्यादातर जो बेड है वो कोरोना के दूसरे लहर में खाली पड़ा रहा। लेकिन आप एक और कारनामा देखिए कि अस्थायी कोविड वार्ड के लिए अस्थायी रूप से लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन टैंक लगा दिया गया। करीब 45 लाख रुपए के लागत से ऑक्सीजन की व्यवस्था की गई, अस्थायी ऑक्सीजन की व्यवस्था की गई ताकि अस्थायी कोविड वार्ड में भर्ती मरीजों को ऑक्सीजन दिया जा सके। फिलहाल जो RIMS का मल्टी स्टोरेज पार्किंग है, जो अस्थायी कोविड वार्ड है, उसमें एक भी कोरोना संक्रमित मरीज भर्ती नहीं है। आप समझिए कि यह RIMS की परंपरा रही है कि कैसे लाखों करोड़ों रुपए बेफिजूल खर्च कर दिया जाए। सहयोगी राजा के साथ सत्यव्रत किरण, news 11, Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।